जैसे रादीजी, वेलकम टू हडएंगेस्ट्रौ फॉरेन के ट्रिप, विदेश यात्रा, घुमने का सौक, उहाँ पर जाके पढ़ने का सौक, उहाँ पर पुरी जिंदगी रहने का सौक, उहाँ पर बिजनेस करने का, नौकरी करने का, आप आम भारतियों में देखेंगे, या इंडिया सो के सिघ्टेंटेर में जहाँ भी हम जाएंगे उहाँ प्राक्रेश है इसका सब चाहते हैं कि हम फॉरल में रहें, वहीं पढ़ें, उहाँ बहुत अच्छा है, सब कुछ इसे सब कुछ अच्छा है, यहां बहुत गंदी है वगरेवेगरेश। तो आजम देखेंगे हस्तरेखा के द्वारा कि कि आपके नसीद में भी विदेशियात्रा की उग है किस निमित त्से है क्या बढ़नरे केश्मयमा जो, और दिक्ति यह जाने के वाले है तो वह आपके योगों को ज्यादा अस्पष्ट करने का काम करती है, परबल करने का काम करती है, यानि कि COT बढ़ती चली जाती है, वहीं अगर एक खतेली में ही सिर्फ रेखा हो, तो हाँ पर आपके कर्म को बढ़ाने के जुद्रत परती है, और कहीं ने कहीं आपके लग के होता है कि चीजे मिलेंगी या नहीं मिलेंगी, वैसी स्थिति में आपको अपने तरफ से पूरी मेहनत करने के आवसकता होती है, और बाकी कुछ प्रम्धिता प्रमस्वर पर छोड़ देने के आवसकता होती है, विदे स्यात्रा, जिसके बारे में आज हम चर्चा करने वाल यहां से निकल के बाहर की तरफ जा रही है, और कुछ पुलेगा इस तरफ से निकल के अंदर की तरफ जा रही है, जाहे हो किसी भी परकार से जा रही हो, अगर ऐसी स्थिति यहां पर बनती है, तो उसका आपके जियोन में अस्पस्टलाब है और आपके विदे स्यात्रा की योगों को दिखाने का काम करती है अंतर बस इतना है कि अगर अर्धव रेखा है और उर्धव रेखा है तो ऐसी स्थिति में जातक एक लंबे समय तक वहां रह पाएगा और अर्धव रेखा की स्थिति में जातक एक छोटे समय तक रह पाएगा अगर कोई भी रेखा यहां प इसके अलावा अन्य कुछ रेखाओं का सही होगा तो साधी वही होगी पच्चे वही होगी उसके विसाय में भी बताएंगे लेकिन अगर अरधाव रेखा की स्थिति यान कि इस तरफ से बाहर की दरफ जा रही हो ऐसी स्थिति में जाता कुछ समय तक होँआ जाएगा किसी प ये रेखाएं आपके चोटी-चोटी यात्राओं को भी यहाँ पर दरशाने का काम करती हैं और कई बार स्वास्त समंद्धे समस्याओं के कारण वापस आजाने के इस्थिति को भी दर्शाती हैं इसके लिए आपको बुद्ध की रेखा और स्वास्त रेखा इन दोनों को यहां पर देखना पड़ेगा कि रेखाई कैसी जा रही है क्योंकि इस रेखा पर जो भी प्रभाव है उसका पूरा लिंक आपको आपके हाथ में फैला हुआ है उसके द्वारा आप उसे देख सकते हैं ठीक है अब यहां पर कुछ अन्य स्थिति भी आपको देखने को मिल सकत है जैसे रेखाई से आई और यहां पर आके ऐसी हो गए यह कि सिस्तिति को दर्शात हैं यहां पर क्या होगा कि चात तक अपने घर से यानि कि जनम अस्थान जो उनका है उहां से किसी और सहर में रहेंगे और उस सहर से जाने के बाद और विदेश-परवास पर जाएंगे और जब विदेश परवास से एक लंबे समय के बाद लोटेंगे, उसके बाद भी अपने जनमस्थार मन नहीं रहेंगे, बलकि किसी और सहर में जाके बच जाएंगे, और उनका कनेक्शन विदेश के साथ उसी प्रकार बना रहेगा, वैपालिक और नौकरी वालो जो भी काम ह वो उसके साथ कनेक्टेट रहेगा, और मल्टिनेशनल कंपनियों के साथ या उस तरीके गववे पार के लोग करेंगे, तो उसमें इन के लिए सफलता की योग अस्वरस्तोर पर बनते रहेंगे, अब यहाँ पर नीचे की तरफ आती है, अगर एक इस्तिति इन दोनों में स इस्तिति भी बन जाती है, कई दफे समझना आपके लिए पेचीदा हो सकता है, क्योंकि जैसा हम बताते हैं हमेसा रेखा उसी प्रकार से के लिए रैकुरेट सीधी नहीं होती, तो जब हम उन्हें देखते हैं तो जादा आस्पस्ट कर सकते हैं, लेकिन आप लोग के लिए बस समझने के लिए बता रहे हैं इन चीजों को ठीक है, अब यहाँ पर कुछ अन्नी स्थिति भी आपको देखने को मिलेगी, जैसी रेखा सीधी इस तरह बढ़ी है, किसी रेखा ने इसे काट दिया है, अगर यह रेखा जिसने काटा है, इसकी दूरी बस इतनी ही है, यान को नुकसान उठाना परेगा, इसके अलावा अगर आप देखते हैं कि विदेश जाकी आप क्या करने वाले है, किस निमित दूहां जाने वाले है, क्या नोकरी करेंगे, क्या वयपार करेंगे, या पढ़ाई करने जा रहे हैं, उसके लिए आपको देखना परेगा कितनी ज्यादा संजीदा है कितनी गहरी है अगर काफी गहरी हो के सुरुवात से आगे बढ़ी है ऐसी इस्थिति में आप पढ़ाई के लिए जाने वाले हैं उहां लंबे समय तक रहेंगे बढ़ाई करेंगे और अगर यह रेका पूरी लंबी इस छतर तक आ गई है बुद् करेंगे और अपने आपको से चल करेंगे चाहिए आप यहां से खाली हाथ काया हों लेकिन उहां जाकर अपनी लाइफ को बहुती बहतरीन इस्थिति तक लेते हुए आगे की तरफ बढ़ेंगे इसके अलावा अगर आपकी मस्तिष्क रेखा के स्थिति इहां पर बहुती कि इस उपरी चेतर में एक से लेके तिन तक की संख्या है बुद्ध की रेका मर्दे के चेतर में जाके रूप गई है यह सपस्ट करेंगे कि जाद तक वहां पर नौकरी के लिए जाएगा एक लंबे समय तक नौकरी करेंगा फिर प्रजेक्ट कुरा करके वापस चलाएगा अगर एक हाएँ आपर चोटी हो अगर एक हाएँ आपर बड़ी हो तो लंबे समय तो कोहा रहेगा अपने एक्षा नुसार उस दिन रहने के वाद फिर वापस जोसका देश है वहां पर चला जाएगा और फिर वहां पर किसी अच्छे सहर की तरफ बढ़ेगा मूब करेगा और वहां पर रखे विदेश के साथ अपने समयंदों को परकरार रखेगा इसके अलावा उपरी छेतर में इस रेखाओ के साथ अगर कोई रेखा चलती है तो यह स्वश्ट करती है कि जाब तक कि जो आने वाली पीडिया है वह भी विदेश में रहेंगी और वही पर उपन अधिन तवस्यक होता है गुरू का अच्छेतर जितना जादा परवल होगा आपके लिए बरिस्थिती उतनी आसान होगी और बहुत जल्दी आप वहां पर पानी में नमक और चिनी की तरह गूलते चले जाएंगे अगर सनी की स्थिती आपके पक्षमें वहां पर होगी तो आप बहुत जल्द अपना वहां पर अच्छा खासा नाम कर लेंगे और अपने आपको अस्थापित कर लेंगे फिर आपको कोई डिगान नहीं पाएगा लेकिन अगर स्थिती इनकी अच्छी नहीं वी तो स्वास्तसमंदी और आर्थिक परसानियों के कारण आपको विदे अगर अच्छी नहीं हो तो ऐसी इस्तिति अच्छी होने पर चिकत्सा के चत्र में लोग के चत्र में और एकेडमिक भी आप अपने आपको बेखर तरीके से साबित कर सकते हैं और जीवन को सही दिशा देने का काम कर सकते हैं मत्त के चत्र में अगर धनपेटी के स्थिति आपके लिए बनती है और भी आपके लिए काफे सुन्दर है और आपके बहतर योगों को यह दर साने का काम करती हैं मालनों बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिर्किया देली में चंदर के शित्र में रेखाओ के इस्तिति अच्छी नहीं बन परी है वैसी इस्तिति में आपका सनी और सुर्य महतपुर्ण भूमिका निभाता है आपके लग को बढ़ा के आपके जीवन को बेहतर करने का विदेश के जो सेट्लमेंट के इस्तिति है उसे आपके लिए अस्पष्ट करने का तो मोटे तौर पर आप समझ गया होंगे कि ये रेखा कैसे काम करती है और किस परकार अबिदेश यात्रा का लाव या वहां पर सेट्ल होने का लाव उठा सकते हैं इसके अलावा इसके बारे में और और एक से जाना हो बिल्कुल किस्टर के लिए तो अपने हस्तिरेका के दिन के दोरा इनके बारे में आप चान सकते हैं मिलते हैं फिर तब तक के लिए जैसे रादे वन एनवर्टी रियल एंस्ट्रो प्रेम एंस्ट्रो